NPCI national payment corporation of India की तरफ से एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है। जैसे आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में यानी एसबीआई में आपका खाता होगा, उसको आधार कार्ड से पैसा आप निकासी नहीं कर सकते हैं। कुछ आपको कंडीशन लगा दिया गया है, अगर आपके खाते में वह चीज होगा तभी जो आप आधार से पैसा जो कि एसबीआई का निकाल सकते हैं। सारा जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे केवल अभी एनपीसीआई द्वारा ही अपडेट किया गया है। अगर आपका एसबीआई में खाता है तो उसमें केवल मोबाइल नंबर आपका नहीं लिंक होगा तब आपको जो कि पैसा निकासी आधार से नहीं किया जाएगा। ये आपको जो कि सीएसपी द्वारा पैसा निकासी कर सकते हैं, जहां पे आपके स्टेट बैंक इंडिया का सीएसपी होता है, जो आपको कस्टमर सर्विस पॉइंट, वहां पे जाकर अपना जो कि पैसा निकाल सकते हैं। अगर आपके पास एसबीआई का खाता है और मोबाइल नंबर उसमें नहीं जुड़ा है तो आधार से जो कि पैसा आप निकासी नहीं कर सकते हैं। जैसे आप साइबर कैफे की मदद से या गांव में किसी का इसमें आईडी इस्तेमाल करके बायोमेट्रिक हाथ लगाकर आप पैसा उठाते थे, आधार से निकासी आपको बंद कर दिया गया है। इसके दौरान कोई भी मोबाइल आपके अकाउंट में जुड़ा होगा, वो बंद क्यों ना पड़ा हो, जिस प्रकार से वो गलती नंबर आपका क्यों ना जुड़ा हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई भी नंबर आपका जो कि है बैंक अकाउंट में जुड़ा होगा तभी आप निकासी जो कि आधार से कर सकते हैं। एक गाइडलाइन है आपको एनपीसीआई से अनाउंस किया गया है, national payment corporation of India. इसके ही दौरान से सारे जो कि बैंक लिंकिंग करके आपको जो कि ट्रांजैक्शन किया जाता है। जैसे आईएमपीएस करें, एनईएफटी करें, आरटीजीएस करें, यानी कुल बात आप समझे तो एनपीसीआई के लगाव से ही, वो लिंक से ही सारे जो कि बैंक का लेन देन आपको किया जाता है, वो आपके स्टेट बैंक हो या अदर बैंक हो कोई सा। लेकिन अभी फिलहाल एसबीआई का ही इसमें जिक्र किया गया है कि आपका जो कि ये खाता में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो आधार से जो कि पैसा आप निकासी नहीं कर सकते हैं। इसके दौरान से जितना जल्दी हो सके आप आधार से पैसा निकालना चाहते हैं तो अपना जो कि बैंक खाता में जाकर जो अपना मोबाइल नंबर आप लिंक करा लें, तभी जो होगा आप जो कि है आधार कार्ड से पैसा कहीं पर भी आप निकाल सकते हैं। इस दौरान से ये आपको अनाउंस किया गया है कि आने वाले दिन में ही और भी जो कि बैंक का निजी हो सकता है कि आपको जो कि पैसा निकासी रुक सकता है। आप हो सके तो आप अदर भी बैंक चलाते होंगे तो उस मोबाइल नंबर लिंक करा लीजिए, लेकिन उस बात को मैं पुष्टि नहीं करता हूं। लेकिन यहाँ पे अगर एसबीआई में आपका मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा है तो आप जो कि पैसा का निकासी नहीं कर सकते हैं। यही था अपडेट जो कि एनपीसीआई से अपडेट आपको जारी किया गया है। बहुत सारे जो कि आपको एईपीएस का जो सर्विस चलाते हैं, spice money, easy pay, pay near by, उन्हीं के द्वारा नोटिस आपको जारी किया गया है, या ट्विटर हैंडल पर भी आप चेक कर सकते हैं। वहां पर फिलहाल अभी डायरेक्टली जिक्र नहीं किया गया है। ये जो कि आपको एकाएक ही अलाउंस इसमें कर दिया गया है कि अकाउंट मोबाइल नंबर नहीं लिंक होगा तो आप कहीं पर साइबर कैफे या जो कि आधार कार्ड से जो कि पैसा का निकासी आप नहीं कर सकते।
डायरेक्टली अपने होम ब्रांच में जाकर वहीं पर अपना मोबाइल नंबर को लिंक कराएं, तभी जाकर आपका इसमें आधार कार्ड से पैसा उस बैंक अकाउंट से निकाल सकते हैं। और अभी भी इस वीडियो संबंधी किसी भी तरीके का प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं हूं Raj Sharma, फिर मिलता हूं नए नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।